हेलो नमस्कार कुछ डिरेक्टर्स हमारे देश में सुपर सक्षिस्फुल होते किसी एक खास जॉनर में लेकिन उसके बावजोद भी एक्स्परिमेंट्स करते रहते हैं जैसे कि आश्रतुष गवारिगर का लगान के बाद वाट्स यूर राशी करना राकेश उंपरकाश मेहरा का रंग दिव असंते के बाद निर्जिया करना रांग उपाल वर्मा का सत्या कमपनी और सरकार जैसरी फिल्मों बाद दौर और नाच जैसे फिल्मे करना और मधुर भांडार करका कॉर्परेट और चान्दी बार जैसे फिल्मे कोई बाद एकायक ही दिल तो बच्चाई जैसी फिल्म करना यानिकि ये डिरेक्टर अपने खास जॉनर में तो एक्सपर्ट होते हैं लेकिन इनको एकसाइटम जैसे कि शिराम रागवन का अगर आप एक्जामपल ले तो जॉनी गद्दार या फिर एक हसीना थी या फिर अंधाधूद ये सारी थीलिंग एलिमेंट और थीलर्स हैं उनके अलावा अगर हम संजलियला भंसाली की बात करें तो वह भी लार्जर देन लाइफ पिरेट ड् होती है ऐसे शूपर सक्सेश्फुल जूलियट रोमियो की ही कहानियों को दोराते रहते हैं और फिर इंतियाज अली है जिनकी हर फिल्म एक दूसरी पुरानी फिल्म का एक्स्टेंशन लगती है जैसे कि सोचा न था और जब भी मेट और हाइवे और तमाशा ये सारी फिल् का नाम है डॉली किट्टी और वो चमकते सितारे में 2012 में लिखा और डिरेट किया था अलंकृता शिवास्तों ने लिप्स्टिक अंडर मैं बुर्खा जो कि बॉक्स आफिस पर भी सक्षिस्फुल थी और साथी साथ के टिक्स ने भी उसकी काफी तारीफे की थी उस फिल्म का हैंगो और अल्वी तक अलंकृता शिवास्तों का गया नहीं है और उस सारा का सारा नजर आता है डॉली किट्टी और वो चमकते सितारे में कहानी दो कजिस्ट डॉली और किट्टी की जिसमें डॉली मिडल क्लास वर्किंग वोमन है जो नुईडा में अपनी फैमिली के साथ रह रही है और उससे मिलने के लिए किट्टी अपनी बिहार के छोटे से गाओं में अपनी शागी तुलबाकर इंडिमेंडन में होने के ल कर रही है अब यह जो किट्टी है या एक्चुली काजर है लेकिन बड़े शहर में नई नौकरी ढूंडते हुए वह ऐसी नौकरी पाजाती है जिसमें उसको फोन सिक्स करना होता है कॉल सिंटर में और वह अपना नाम बदल करे किट्टी कर लेती है ऐसा मैं उसको प्यार ह जाता है एक शादी शुदा आदमी के साथ और उसे वह अपना दिल बी दे बैखती है और अपना शरी बी दे बैठती है ठीक उसी तरीकर से जो डॉली है वह मिड़ लाइफ क्राइस से गुजर रही है और वह एक डिलिवरी वोय के साथ फ्रॉट कर रही है यहा तरो सब कु सब्सक्राइब अब डिरिक्टर एक्चुली तैने कर पा रही है आधी फिल्म के बाद कि इन करेक्टर्स का करे क्या और डॉली की मम्मी को बुला लेती है जिसको उसनों ने बच्वन में छोड़ दिया था अब डॉली इसलिए भी परेशान है कि उसका जो छोटा बेटा है व डॉली जो है वो अपने बच्चे नुमा प्रीमी के साथ कब्रिस्तार में मिलती है उसे किस करने से इंकार कर देती है लेकिन सेक्स जरू करती है अब जो किटी है वो अपनी फ्रेंड के बाइफ्रेंड के साथ सेक्स करने लग जाती है बड़ा अजीब सा माज रहा है क्यों और ओडियंस देने की हम यह सोच कर हैरार हो जाते हैं कि क्या जिंदगी इतनी अनकंट्रोलेबल और इतनी इर्रिस्पॉंसिबल हो सकती है एक्टर्स में कौंकना से शर्मा और भूमी पेड़ने कर रूटीन है डिलिवरी बॉय के करेक्टर में अमोन पराशर स्पॉकलिंग है और किट्टी के बॉइफ्रेंड के करेक्टर में विक्रांत में सी अंडर उटिलाइज है राइडर डिरेक्टर अलंकरिता शिवस्तव से हमको काफी उम्मीद हैं क्योंकि उनकी रिवालिशनरी और पाथ-ब्रेकिंग फिल्म लिप्सिक अंडर माय बुर्खा के हम सारे लोग बहुत बड़े मुरीद है 120 मिनिट की इस फिल्म में दो गाने हैं जो बड़े अपरेप्ट से हैं फिल्म के लए कुछ और है और इनकी लए कुछ और है कई वार फिल्म बड़ी ही स्टेग्नेंट हो जाती हैं और बिल्कुल भी समझ में आता कि आगे क्या होगा सारे के सारे कैरेक्टर्स स्टैंड स्टील जैसे हो जाते हैं उसके अलावा जो लोग मेकिंग सीज से उनकी भरमार है लेकिन कुछ भी खास कहीं पर भी टेस्टफूल नहीं है सारा का सारा एक्सपरियेंस बहुत ही टाइरिंग और बिलो एवरेज है मैं इसे दूँगा थी स्टार्स